हर साल की तरह इस साल भी चतूर्ती के दिन हम लोग जा रहे हैं हमारे पूजा पंडाल की मुर्ति लाने जा रहे कुमार टेली पूरा रास्ता कुमार टूली का व्यूज सब कुछ आपको दिखाएंगे वहाँ पर का कुछ पूजा पंडाल भी आपको दिखाएंगे चोटा देखिए क्रोमा द्वारा कितना खुबसूरत सा आलपोना किया हुआ है हावड़ा ब्रिज पर और सामने रहा खुबसूरत सा अहरी टोला का पूजा पंडाल ये पूजा पंडाल भी कूलकाता में बहुत फेमस है और भक्तों का जून इसे देखने आता है और फाइनली हम लोग कुमार टूली इंट्री कर चुके हैं ये रहा एक मा की प्रतिमा लौरी पर सवार होकर पूजा पंडाल के तरफ जाने को पूरी तयार है हम लोग कुमार टूली सारवजननी का दुरगा पूजा पंडाल देखने आ गए हैं कितना खुपसूरत माता का चहरा लग रहा है ये माता की प्रतिमा कितनी भव्य है मैं अपके पूजा पंडाल से चला है हूं फाइनली कुमार टूली और चली आपको दिखाते हैं और पहले गर्शन कराते हैं हमारे पूजा पंडाल की प्रतिमा और ये रही हमारे पूजा पंडाल की माता की प्रतिमा संसं आपको कुछ और भी प्रतिमा दिखाते हैं और लिजिये हम लग चले आँ हैं जगत मुखरजी पार्क का पूजा पंडाल देखने के लिए इस पूजा पंडाल का थीम है विविन ड्रॉइंग आर्टिस्ट को स्रधान जली देना करे अली आर्टिस्ट कर दो कर दो इतनी कुपसूरत है मा की प्रतिमा की पूरा मन मोले रही है ये एक और मा की प्रतिमा अपने पूजा पंडाल के तरफ बढ़ चली अब हम लोग आचुके हैं कुमार टुली पार्क का दुरगा पूजा देखने मैं ये पूजा पंडाल बहुत सालों बात देख रहा हूँ देखिए एक बड़ा सा रानी का चेर बनाया है इन्होंने पंडाल के रूप में और हमारी दुरगामा इस चेर पे विराजमान है पंडाल के अंदर बच्चों द्वारा खेले जाने वाले सापसिड़ी लुडू चेस पुतला सजाया गया है और सामने देखिए कितना खुपसूर अत्मा की प्रतिमा है जै दुरगामा और सामने जैने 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 प्रतिमा खेले जैने दखिए कितना खेह प्रतिमा की प्रतिमा है तो फाइनली हमारी दुर्गामा हमारे लौरी पर जढ़ चुकी है यहां से हमारे साथ हमारे पुजा मंदब तक जाएगी और हमारी पुजा मंदब की सुबह पर आएगी आई होप आज का छोटा ब्लोग आपको कुमार टुली का अच्छा लगा होगा मिलते आप से फिर कल दुबारा तिल दिन बाबाई श्यू सुन जय माता दी